नमस्कार दोस्तों, डियर मैथ का स्वागत है। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो क्लास टेंथ के मैथ के चैप्टर 12.2 का है और चैप्टर का नाम है वृत्त से संबंधित क्षेत्रफल। तो यह देखिए क्वेश्चन नंबर वन में क्या बोल रहा है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन में जो है बोल रहा है कि 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के एक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण जो है साठ डिग्री का है। तो हमें क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि एक वृत्त का जो है त्रिज्या कितना है, छः सेंटीमीटर है, और हमें जो है उस वृत्त का जो है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालना है जिसके लिए जो है कोण का माप जो है साठ डिग्री है। किसका कोण का माप, तो त्रिज्यखंड का जो कोण होगा, जो दो रेडियस के बीच में बनता है, दो त्रिज्या के बीच में जो कोण बनता है, उसका जो कोण दिया गया है, कोण का माप दिया गया है, वो कितना है, साठ डिग्री है। तो चलिए पहले फिगर ड्रॉ करते हैं। तो ये जो है एक सर्किल हो गया और इसका केंद्र हम ओ मान लिए हैं और ये दोनों क्या है, रेडियस है। जो ये कोण है दोनों के रेडियस के बीच में, ये त्रिज्या के बीच में जो कोण है वो कितना है, साठ डिग्री का है। अब इसके बाद इसको ए मान लेते हैं और इसको बी और इसको पी, और इसी त्रिज्यखंड का, इसी त्रिज्यखंड का जो है हमें क्षेत्रफल निकालना है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन में दिया गया है वो पहले लिख लेते हैं। तो दिया गया है कि, दिया गया है कि वृत्त की त्रिज्या बराबर, त्रिज्या बराबर छः सेंटीमीटर, तब वृत्त के त्रिज्यखंड, त्रिज्यखंड ओ ए पी बी का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, pi r square theta by तीन सौ साठ डिग्री। अब यहाँ पर पाई का मान जो है आपके क्वेश्चन में ही दिया गया है, बाईस बटा सात लेना है। कितना लेना है, बाईस बटा सात। जब तक कुछ बोला नहीं जाए तब तक जो है पाई बटा सात ही लेना है। किसका मान, तो पाई का मान। अब यहाँ पर जो है पाई का मान रख देते हैं बाईस बटा सात इंटू are कितना है, तो छः सेंटीमीटर का है, तो छः का स्क्वायर होगा बाय इंटू थीटा कितना है, तो साठ डिग्री का है बाय तीन सौ साठ डिग्री। अब देखिए यहाँ पर जो है क्या होगा, बाईस बटा सात गुने छः छः के छत्तीस गुने साठ डिग्री बाय तीन सौ साठ डिग्री। यहाँ पर देखिए छत्तीस दहन के तीन सौ साठ, और यहाँ पर जब काटेंगे तो क्या होगा, दस छक्के साठ। यहाँ पर काटने के बाद जो है यहाँ पर डिग्री आ जाएगा, बट वो डिग्री भी कट जाएगा तो सब नॉर्मल हो जाएगा। अब इसके बाद जो है क्या होगा, बाईस बटा सात गुने छः, तो कितना आएगा, एक सौ बत्तीस, बाईस छः एक सौ बत्तीस बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर जो है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कितना आ गया, एक सौ बत्तीस बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर। अतः वृत्त के त्रिज्यखंड के त्रिज्यखंड का त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, क्षेत्रफल बराबर बराबर क्या होगा, एक सौ बत्तीस बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये जो अपना आंसर है। अब चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। अब यहाँ क्वेश्चन नंबर टू में देखिए कि एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि बाईस सेंटीमीटर है। तो चतुर्थांश को हम अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, quadrant बोलते हैं। और चतुर्थांश का मतलब होता है कि चौथा अंश, मतलब किसी भी लेंथ का जो है चौथा पार्ट, तो उसी को हम चतुर्थांश बोलते हैं। तो चलिए सबसे पहले इसका फिगर ड्रॉ करते हैं। ये जो एक सर्किल है, इसको जो है हम चार पार्ट में डिवाइड कर देंगे। अब जो है वृत्त के चतुर्थांश में होता क्या है कि उसके जो त्रिज्या होता है, त्रिज्या के बीच में जो कोण बनता है वो 90 डिग्री का बनता है, मतलब त्रिज्या जो है एक दूसरे के परपेंडिकुलर होता है। अब इसके बाद जो है देखिए यहाँ पर ये जो है trijy khand के जैसा ही है, लेकिन trijy khand में अगर हम उसका एक कोण अगर 90 डिग्री का बना देते हैं तो वो जो है चतुर्थांश बन जाता है। किसका, तो वृत्त का। अब चलिए जो क्वेश्चन में दिया गया इसको लिख लेते हैं। हल दिया गया है कि, दिया गया है कि वृत्त के परिधि, वृत्त के परिधि बराबर, परिधि बराबर 22 सेंटीमीटर, मतलब 22 सेंटीमीटर। और हम लोग जानते हैं कि वृत्त का परिधि क्या होता है, तो 2 पाई आर. यहां पर जो है हम आर अगर निकालते हैं तभी जो है हम इसका चतुर्थांश निकाल पाएंगे कि यहाँ पर जो है अगर इसका मान पता चल जाएगा तभी जो है हम उसका चतुर्थांश निकाल सकते हैं, मतलब वृत्त का चतुर्थांश निकाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए, तो यहाँ देखिए इसको क्या लिख सकते हैं, टू इंटू बाईस बटा सात गुने आर बराबर बाईस सेंटीमीटर। यहाँ से बाईस बाईस कट गया तो क्या होगा, R is equal to seven by two, क्योंकि ये जो है इधर जाएगा, मतलब ये नीचे में है तो ये इधर ऊपर जाएगा, और यहाँ पर गुना ऊपर में है तो ये जो है इधर जाएगा तो भाग में आ जाएगा। अब इसके बाद जो है आर का मान आ चुका है कितना, तो सात बटा दो, या फिर इसको हम ले सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब सुविधा के लिए जो हमें अच्छा लगेगा वही हम यूज कर लेंगे। अब चलिए, अब वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल, चतुर्थांश का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, पाई आर स्क्वायर बटा फोर, या फिर इसी को मिल सकते हैं कि पाई आर स्क्वायर थीटा बटा 360 डिग्री। यहाँ पर थीटा का मान कितना दिया गया है, थीटा का मान जो है 90 डिग्री दिया गया है। तो यहाँ पर अगर हम 90 डिग्री रखते हैं तो क्या होगा, नौ चौका छत्तीस, पाई आर स्क्वायर बटा फोर आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है या तो इसको यूज कीजिए या फिर इसको यूज कीजिए। इसके यूज करने में जो है आपको एंगल ज्ञात करना पड़ेगा कि चतुर्थांश का एंगल कितना है। तो वैसे हम पहले ही बता चुके हैं कि चतुर्थांश का जो एंगल होता है, वृत्त के चतुर्थांश का जो एंगल होता है वो नब्बे डिग्री का होता है। अब यहाँ देखिए पाई का मान कितना लेंगे, बाईस बटा सात, आर का मान कितना लेंगे तो सेवन बटा टू इंटू सेवन बटा टू, बाय फोर। एक यहाँ देखिए सेवन सेवन कट गया, दो से ग्यारह, तो क्या होगा ग्यारह सत्तर सतहत्तर बटा चार दूनी आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो फाइनल आंसर लिखते हैं, अतः वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, सतहत्तर बटा आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये जो है अपना आंसर है।
तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको जो है ये दोनों क्वेश्चन बहुत अच्छा समझ में आया होगा और आगे का क्वेश्चन जो है हम बहुत जल्द लाने वाले हैं। तो अभी के लिए इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।